Hello guys, welcome to TechBuzz Apple ने iOS 17 का बीटा 2 रिलीज कर दिया है और आज मैं आपको iOS 17 बीटा कैसे Apple सो ऑफिशल डाउलोड करना है वो बताऊंगा और इस वोड़े को फॉलोग करके आप आगे आने वाले iOS 17 की बीटास को डाउलोड कर पाएंगे जैसे बीटा 3, बीटा 4 और बीटा 5 आपको कोई बीटा प्रोफाइल डाउलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो आप लोग देख सकते की मेरा iPhone official iOS 16.5 पर रन कर रहा है तो यह एकदम official और free तरीका है iOS 17 का बीटा डाउलोड करने के लिए तो आपको Safari खोलना है और उसमें सर्च करना है Apple Developer Program First link ही आपको Apple की दिखेगी उसे open कर लेना है यहाँ पर आपको नीचे स्क्रोल करना है और get the latest betas में view the latest release को क्लिक करना है फिर से नीचे स्क्रोल करिए और यहाँ आपको iOS 17 बीटा 2 दिख रहा है जब next updates आएंगे तब आपको यहाँ पर बीटा 3, बीटा 4 बगेरा दिखेगा अब iOS 17 बीटा 2 में view download पर क्लिक कलेना है अब आपको वही Apple ID से लॉग इन करना है जो आपके iPhone में लॉग दिन है और ऐसा करने से आपका account free met developer बीटा प्रोग्राम के लिए sign in हो जाएगा अब जाना है फोन की settings में, general में, software update में तो पहले तो आपको फोन का latest official update दिखाएगा उसके बाद आपको automatically beta updates को option दिखने लगेगा उसमें आपको select करना है iOS 17 developer beta selection के बाद back जाना है और iPhone latest iOS 17 beta को search करेगा जो उस वक्त पर available होगा जैसे आप यह दिख रहा है iOS 17 beta 2 available है और इस update के size है 5.83 GB तो कम से कम आपके फोन में 6 या सवा 6 GB available होना चाहिए इससे install करने के लिए मैंने iOS 17 का detail review किया है जिसमें मैंने इसके सभी main और hidden features और iOS 17 की performance के बारे में बताया है मैं उपर card में और description में लिंक दे दूँगा अगर आपको अभी भी iOS 17 से related कोई भी doubt है तो आपनी चे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते है और अगर आपको हमारा यह वीडियो helpful लगा तो इस वीडियो के like and share कीजिए और हमारी चानल को subscribe करके बेल आपकोन भी दबाली जिए हम जल्दी लोटेंगा इसे informative वीडियो के साथ so till then stay tuned